आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं वो है एक स्वीट दिश हमारा ट्रेडिशनल सूजी का हलवा इसके लिए जो हमें चीजे चाहिए होंगी वो है एक कप सैमुलीना यानिके सूजी ये बिल्कुल फाइन वाली है फाइन कॉलिटी है बिल्कुल बारिक वाली इसके इलाव हमें चाहिए होगा 2.5 कप शुगर जो हम रोजमरा के लिए इस्तेमाल करते है इसके इलावा हमें इसके इंदर चाहिए होगा 3.25 कप घी ये असली घी है मेरा होममेड है जो मैंने बलाई से बनाया है उसके इलावा इसके इंदर जाएगा 1.4 टीस्पून ग्रीन कार्डमम क केवड़े का वार्टर और उसके इलावा हम इसके अंदर और और इंज कलर एड़ करेंगे पानी नापी ती पानी नापी ती पूरा परफेक्ट 3 कप्स चाहिए उनको इसके बाद मैं इसके अंदर शुगर एड कर दूँए अब हम शीरा पकाना शुरू कर देते हैं इसको हम एकाद दफा चमचा चला लेंगे पानी डालेंगे बावजू चीनी कभी कबार लग जाती है तो अब मैं इसे दर्म्यानी आज के उपर पकानी के लिए रखनी हूँ जब यह रेडी हो जाएगा तो मैं आपको बता दूँगी इसमें कोई तार नहीं चाहिए हमें सिर्फ और सिर्फ इतना करना है कि जब यह पके तो इसके अंदर चीनी जो हो डिजॉर्ब सिंपल सिरफ बनाने के लिए मैं इसे दूसरे चूले पर रखनी हूँ और फिर मैं आपको हलवा बनानाब सिखाती हूँ कड़ाई में मैंने सबसे पहले घी गरम कर लिया है अब इसके अंदर मैं सूजी एट करूँगी एक कप और इसे मैं दर्मियानी आज के उपर अच्छे से भून लूँगी जब तक कि यह गोल्डन नहीं जाती है अब मैंने चूला बिल्कुल स्लो कर दिया है एक तरफ हमारा शीरा भी रेडी है और यह देख लिए आप फूल भी कितना गया है अब मैंने चूला बिल्कुल स्लो कर दिया है, एक तरफ हमारा शीरा भी रेडी है, दोनों चीज़े बहुत गरम है, बहुत दिहान से ये काम करना है, इसे देखकर आप ये बिल्कुल मत समझेज़ेगा कि ये हलवे की जगा हरी रगों के अदर एड़ कर देंगे छोटी लाइची का पाउडर, अच्छे से मिक्स करेंगे, अब हम इसके अंदर दूसरी चीज जो एड़ करेंगे, वह है कलर, कलर आप अपने हिसाब से एड़ कीजिए, जितना तेज या हलका आपको पसंद है, मेरे निसाब से वस इतना गलर बहुत है, इसे 2-3 मिंट पक्थाने है, एक मिंट इसके अंदर तकरीबन अरड़ी गो चुका है, इसे मैं एक मिंट तकरीबन और दूँगी, आप देख लीजिए अभी थोड़ देर पहले, इसके अंदर कितना सारा पानी था, लेकिन अब इ इसे स्टेज पर मैं इसके अंदर एड़ करूंगी, वन टी स्कून केवडा ओडर, मिक्स करेंगे से, और अब मैं इसके नीचे फ्लेम आफ कर रहे हूं, थोड़ी जर बाद में आपको इसको दिखाऊंगी, ये इससे और थोड़ा सा ज्यादा थिक हो चुका होगा, हमारा पूरियों के साथ का हलवा बिल्कुल रिडी है, बहुत मज़िदार बना है, बहुत इजी भी है, फौरी पांच मिंट में जटपट बन जाता है, आपको अगर पसंद आए तो कमेंट्स में बताइए मुझे, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, तो मेरे च